किसी को घर मिला हिस्से में या कोई दुका आई, मैं घर में सबसे शोटा था, मेरे हिस्से में मा आई मा पर किसने क्या कुछ नहीं लिखा, लिखने वाले तो दुनिया तक लिख रहे ऐसे थे मुनवराना उर्दो गजल में मापर सबसे जादा लिखने वाले मुनवराना अब हमारे बीच नहीं रहे मशूर शायर मुनवराना का 14 जन्वरी की रात दिल का दौरा पढ़ने की वज़े से निधन हो गया वो कई दिनों से भीमार थे उन्हें दिल और केड़नी से संबंदित कई समस्याएं हो गए थी उनका लखनौ के PGI में इलाज चल रहा था लेकिन रविवार की रात उनके निधन की बुरी खबर सामने आई मुनवर राना की तबियत पिछले साल भी काफी बिगड़ गई थी तब भी उन्हें लखनौ के अपोलो हॉस्पिति में भरती कराया गया था तब सिहत इतनी बिगड़ गई थी कि मुनवर को वेंटिलेटर पर रखना पड़ा था बाद में स्थिती कुछ सुधरी लेकिन कुछ समय बाद फिर तबियत बिगड़ने लगी मुनवर राना का जन्म उत्तरप्रदेश के राइबरेली में 26 नवंबर 1952 को हुआ मुनवर अपने शायरियों के लिए कविताओं के लिए पहचाने जाते थे उर्दू के अलावा हिंदी और अवधी भाषाओं में लिखते थे मुनवर ने कई अलग अलग शैलियों में अपनी गजले प्रकाशित की राना की किताब शेहदाबा को 2014 में साहित यकादमी पुरसकार भी मिला इसमें कविताओं और शायरियों का संग्रह था हलाग कि 2015 में और सहिश्ट रता बढ़ने के नाम पर उन्होंने अवार्ड वापस कर दिया था इसके लावा मुनवर को अमिर खुसरो पुरसकार, मीर तकी मीर पुरसकार, टॉक्टर जाकर हुसेन पुरसकार और सरस्वती समार्श पुरसकार भी मिले हैं ये सभी साहित्य जगत के बड़े पुरसकार माने जाते हैं मुनवर राना के पांच बच्चे हैं, उनकी बेटी सुमया समाजवादी पार्टी के साथ जुड़ी है, दूसरी बेटी फौजिया कॉंग्रेस में है बीते दिनों मुनवर को कुछ विवादों का भी सामना करना पड़ा था, मुनवर राना अक्सर विवादों में रहते थे रामबंदर पर फैसला आने के बाद उन्होंने पूर्फ चीव्जस जस्टिस रंजन गुगोई पर सवाल उठा दिया था जब उन्होंने तालिबान को लेकर एक बयान दिया था, तब भी चर्चा में आते इस बयान को तालिबान के समर्थन के रूप में लिया गया और विवाद हो गया 2022 में यूपी में हुए विधान सभा चुनाव के पहले मुनवर राना ने कहा था कि योगी आदितनात अगर दोबारा मुखी मंतरी बने तो मैं यूपी छोड़ दूँगा दिल्ली कॉलकाता चला जाओंगा मुनवर ने किसान आंदोलन पर ट्विटर पर एक शेर लिखा था जिस पर विवाद हुआ था अपने शेर में राना ने संसत को गिरा कर खेद बनाने की बात गही थी हाना कि विवाद होने पर उन्होंने स्वीट को डिलीट कर दिया था मुनवर राना के इंतकाल पर सोशल मीडिया पर नेताओं सहित कई लोगों ने शोक व्यक्त किया किसी ने उनकी ही पंक्ती एक साइट पर शेयर की, वो पंक्ती है, तो अब इस गाउं से रिष्टा खत्म होता है, फिर आखे खोल ली जाएं किस अपना खत्म होता है. महीं कॉंग्रेस ने ता जीतू पटवारी ने लिखा, मिट्टी में मिला दे कि जुदा हो नहीं सकता, अब इस से जादा मैं तिरा हो नहीं सकता. मुनवराना ने देश और विदेश में आयोजित मुशायरों में शिरकत करे और अपने बुलंद खनक्ती आवाज में महफल में जान फूमती. अब मुनवराना हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनका लिखा हमारे बीच रहेगा. मुनवराना की कुछ खुब्सूरत पंक्तियों से हम उन्हें अलविदा कहते हैं. मेरी मुठी से ये बालू सरक जाने को कहती है, कि अब ये जिन्दगी मुझ से ठक जाने को कहती है. जिसे हम ओड कर निकले थे आगाजे जवानी में वो चादर, जिन्दगी यब मसक जाने को कहती है. कहानी जिन्दगी की क्या सुनाए एहले मैफिल को, शकर घुलती नहीं और खीर पक जाने को कहती है. मैं अपनी लड़क राजहट से परिशान हूँ, मेरी पोती, मेरी उंगली पकड़ कर दूर तक जाने को कहती है. आपके लिए, ये सारी जानकारी मेरी साथी सुप्रिया और अभिशेक ने जुटाई थी, मेरा नाम सोनल है. आप मुनबर राणा की कौन सी पंक्तियों को याद करते हैं, आप उनके लिए क्या कहना चाते हैं, हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा. शुक्रिया.